हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 31 मई 2019 और यह हमारी एक क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में कौन भारतीय नौसेना के प्रमुख बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है करमबीर सिंह। हाल ही में करमबीर सिंह भारतीय नौसेना के प्रमुख बने हैं। दोस्तों आपको बता दें, अंडमान और निकोबार कमान के commander in chief vice admiral Bimal Verma ने आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल में याचिका दायर की थी और ये याचिका थी कि वो वरिष्ठ है और उन्हें सिंह की जगह भारतीय नौसेना का प्रमुख बनाया जाए, लेकिन इस याचिका को खारिज करके हाल ही में करमबीर सिंह को भारतीय नौसेना का प्रमुख बनाया गया है। दोस्तों अब बात आई है भारतीय नौसेना की, तो आपको इसके बारे में बता दें, भारतीय नौसेना की स्थापना 1612 में की गई थी। इसका जो मोटो है वो आपको याद रखना है। इसका मोटो है शाम नो वर्णा। दोस्तों इतना आपको भारतीय नौसेना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है स्कॉट मॉरिसन। हाल ही में स्कॉट मॉरिसन ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री बने हैं। दोस्तों हाल ही में कैनबरा में महारानी एलिजाबेथ के आधिकारिक प्रतिनिधि governor general sir Peter Congrave ने मॉरिसन को शपथ दिलाई है। दोस्तों आपको बता दें इसके साथ ही उप प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलिया के जिनका नाम है माइकल मैककॉर्मैक को भी हाल ही में शपथ दिलाई गई है। दोस्तों अब बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो आपको मैप में ऑस्ट्रेलिया के बारे में बता दें, मैप में ये जगह ऑस्ट्रेलिया को दर्शाती है। ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है यानी राजधानी है वह है कैनबरा और जो मोनार्च हैं वह है एलिजाबेथ द्वितीय। दोस्तों आपको यहाँ के प्रधानमंत्री पता ही है, हाल ही में बने हैं स्कॉट मॉरिसन। दोस्तों आपको ऑस्ट्रेलिया की करेंसी के बारे में बता दें तो करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो इतना आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान बुद्ध के जीवन पर आधारित देश का पहला इंटरनेशनल पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? जिसका सही ऑप्शन है सांची में। सांची में भगवान बुद्ध के जीवन दर्शन पर आधारित देश का पहला इंटरनेशनल पार्क बनाया जा रहा है।
दोस्तों, देशी और विदेशी पर्यटकों को लुभाने के लिए सांची स्तूप की पहाड़ी के नीचे 17 एकड़ में 17 करोड़ रुपए की लागत से भगवान बुद्ध के जीवन दर्शन पर आधारित देश का यह पहला पार्क बनाया जा रहा है। दोस्तों, इस पार्क में ऑडियो वीडियो सिस्टम के साथ लैंडस्केपिंग, प्लांटेशन, पाथवे, तालाब, पेवेलियन, कैटेफ्रियो, जातक वन, चंद्र वाटिका वन भी, इन सभी चीजों का भी निर्माण इस इंटरनेशनल पार्क के अंतर्गत किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में अब मच्छरों को मारने वाली दवाओं का लाइसेंस लेना जरूरी हो गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में मच्छरों को मारने वाली दवाओं का लाइसेंस लेना जरूरी हो गया है। दोस्तों, मच्छरों को मारने वाली ऑल आउट, मॉर्टिन जैसे ब्रांड के लिए अब आपको लाइसेंस लेना जरूरी है। अगर बिना लाइसेंस के आप उत्पादों की बिक्री करते हैं तो आपके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी और आपकी दुकान का परमिट भी सस्पेंड किया जा सकता है। दोस्तों, एक और बात आपको बता दें, लाइसेंस सात हजार रुपए का बनेगा। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में Madhya Pradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में 10% आरक्षण लागू किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है दिल्ली। हाल ही में दिल्ली में केंद्र सरकार द्वारा दिया गया 10% का आरक्षण हाल ही में लागू किया गया है। दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सवर्ण वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए नौकरी में 10% आरक्षण लागू किया है, जो 1 फरवरी से लागू हो जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है दिल्ली की, तो आपको मैप में दिल्ली के बारे में बता दें। मैप में ये जगह दिल्ली को दर्शाती है। दिल्ली के गवर्नर हैं अनिल बैजल और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। दिल्ली की स्थापना 1911 में की गई थी, यानी भारत की राजधानी दिल्ली 1911 में बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के कितने शहरों को वायु प्रदूषण मुक्त करने की योजना बनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है चौरासी। हाल ही में 84 जो शहर हैं उनको वायु प्रदूषण मुक्त करने की योजना बनाई गई है। देश के 102 शहर जो प्रदूषित शहर हैं, उनमें से चौरासी शहरों को प्रदूषण मुक्त बनाया जाएगा। दोस्तों, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के सचिव सी के मिश्रा ने यह जानकारी विश्व पर्यावरण दिवस के थीम गीत हवा आने दे रिलीज के बारे में कही है। और ये हाल ही में इसका जो थीम गीत है वो भी आपको याद रखना है। इसका थीम गीत है हवा आने दे। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। चौरासी शहरों को मुक्त, वायु प्रदूषण मुक्त किया जाएगा और इसकी थीम रहेगी हवा आने दे। हाल ही में नवीन पटनायक किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है ओडिशा। हाल ही में ओडिशा के जो मुख्यमंत्री बने हैं वह हैं नवीन पटनायक। दोस्तों, नवीन पटनायक उड़ीसा के पांचवें कार्यकाल के बनने वाले पहले मुख्यमंत्री हैं, यानी इन्होंने अपने ओडिशा में पाँच कार्यकाल पूरे किए हैं। वो कार्यकाल हैं 2000, 2004, 2009 और 2014 है और अब 2019। इन पाँच बार में नवीन पटनायक उड़ीसा के मुख्यमंत्री रहे हैं। दोस्तों, ऐसा करने वाले ये उड़ीसा के पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं। दोस्तों, अब बात आई है ओडिशा की, तो आपको मैप में ओडिशा के बारे में बता दें। मैप में ये जगह ओडिशा को दर्शाती है। ओडिशा की स्थापना 1 अप्रैल 1936 में की गई थी। गवर्नर हैं गणेशी लाल। ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, जो हाल ही में बने हैं, और ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर। तो इतना आपको ओडिशा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिला है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा प्राप्त हुआ है। दोस्तों, हाल ही में इंदौर एयरपोर्ट को एमिग्रेशन की मंजूरी मिल गई है। मार्च में कस्टम की अनुमति पहले ही मिल चुकी थी। दोस्तों, एयरपोर्ट डायरेक्टर आर्यमा सान्याल ने इसकी जानकारी दी है और इनके अनुसार अब कस्टम और इमिग्रेशन के अधिकारी फाइनल दौरा करेंगे इस एयरपोर्ट का और उसके बाद इंदौर से अंतरराष्ट्रीय उड़ान भरी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका सही ऑप्शन है पेमा खांडू। हाल ही में पेमा खांडू ने अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। दोस्तों, इन्होंने 11 मंत्रियों के साथ शपथ ली है। इनके शपथ ग्रहण समारोह में असम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय के मुख्यमंत्री भी शामिल हुए थे।
दोस्तों, अब बात आई है अरुणाचल प्रदेश की, तो आपको मैप में अरुणाचल प्रदेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह अरुणाचल प्रदेश को दर्शाती है। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। गवर्नर हैं बी डी मिश्रा, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और यहाँ की राजधानी है ईटानगर। तो इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। हाल ही में किसे मध्य प्रदेश पीएस महिला और बाल विकास विभाग का आयुक्त बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अनुपम राजन। हाल ही में अनुपम राजन को मध्य प्रदेश पीएस महिला और बाल विकास विभाग का आयुक्त बनाया गया है। दोस्तों, इनके अलावा जो स्क्रीन पर आपको और भी नाम दिख रहे हैं इनके बारे में बता दें तो पंकज अग्रवाल को पीएस पर्यावरण विभाग और पर्यावरण आयुक्त बनाया गया है। अशोक शाह को मध्य प्रदेश शासन में पीएस बनाया गया है और अजीत केसरी को इन्हें पीएस किसान कल्याण और कृषि विकास एवं सहकारिता का पीएस बनाया गया है। तो इनके बारे में इतना आपको याद रखना है इन चारों के नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में कितने पड़ोसी देश के नेता शामिल हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है छह देश के। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के शपथ ग्रहण समारोह में छह देशों के नेता शामिल हुए हैं। ये छह देश कौन-कौन से हैं आपको बता दें, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, नेपाल और भूटान। इसके अलावा किर्गिस्तान और मॉरिशस के राष्ट्रीय अध्यक्षों को भी न्योता भेजा गया है, जो इसमें शामिल नहीं हो पाए हैं। तो ये छह देशों के जो नेता हैं वह शामिल हुए हैं हमारे प्रधानमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो एक बार फिर आपको बता दें, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, नेपाल और भूटान। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरवीडीओ नामक तकनीक का विकास किस आईआईटी ने किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आईआईटी हैदराबाद। हाल ही में आईआईटी हैदराबाद ने आरवीडीओ तकनीक का विकास किया है। दोस्तों, अब ये आरवीडीओ क्या होता है आपको इसका फुल फॉर्म बता दें तो इसका फुल फॉर्म होता है रियलिटी बेस्ड डिजाइन ऑप्टिमाइजेशन। दोस्तों, हैदराबाद आईआईटी ने सड़कों का एक मॉडल विकसित किया है जिसे अपनाने से सड़कों को लंबे समय तक काम में लायक जा, बनाया जा सकेगा। दोस्तों, इस तकनीक से सड़क की क्षमता का आकलन किया जा सकेगा और इस मॉडल में ट्रैफिक के दबाव और मौसम के अनुसार सड़कें बनाना बताया गया है। दोस्तों, अब बात आई है आईआईटी हैदराबाद की, तो आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों, आईआईटी हैदराबाद की स्थापना 2008 में की गई थी। इसके चेयरमैन हैं B V R Mohan Reddy. एक बार फिर आपको बता दें, इसके चेयरमैन हैं B V R Mohan Reddy और डायरेक्टर हैं यू बी देसाई. तो इतना आपको आईआईटी हैदराबाद के बारे में याद रखना है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का जो क्वेश्चन था उसके बारे में बता दें तो कल का क्वेश्चन था, हाल ही में Madhya Pradesh हाई कोर्ट में कितने जजों की नियुक्ति हुई थी? तो उसका सही ऑप्शन था दो जजों की। Madhya Pradesh हाई कोर्ट में दो जजों की हाल ही में नियुक्ति हुई थी। दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में दो गांवों को टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा? तो इसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में दें। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। और दोस्तों पर्यावरण को देखते हुए आप कम से कम महीने में दो पेड़ अवश्य लगाएं। इतनी जगह आपको कहीं भी मिल जाएगी, तो आप दो पेड़ महीने में जरूर लगाएं। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।